प्रणाम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। देखिए आज हम Quantum Mechanics का नेक्स्ट लेक्चर चल रहे हैं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं इक्वेशन ऑफ continuity. क्या पढ़ने वाले हैं चांद मेरे? Equation of continuity in Schrodinger representation, यानी कि आपकी यूनिट थर्ड का, यूनिट थर्ड का आज लास्ट लेक्चर है। यूनिट थर्ड क्या आती है? Uncertainty principle and Schrodinger equation. Uncertainty principle हम कर चुके थे, श्रोडिंगर इक्वेशन की आज लास्ट, अ, वीडियो है, इसके बाद यूनिट फोर चलेगी। आपकी वो भी बुक रह रही है अभी, कौन सी है? स्टैटिस्टिकल Physics, उसका हमने पूरी कराई हुई है, अभी आपको आज की क्लास में उसका लिंक शेयर करा देंगे हम, ठीक, घबराओ मत। आप Quantum Mechanics चलिए, Spectroscopy के भी हमने कुछ लेक्चर्स कराए हुए हैं जो पेपर के लिए सफिशिएंट है, वो भी हम आपको आज शेयर करा देंगे। तो हम आपसे चर्चा करने वाले इक्वेशन ऑफ continuity. बेटा इक्वेशन ऑफ continuity ये होती है del rho by del T plus del dot J बराबर जीरो, जिसमें रो क्या होता है चार्ज डेंसिटी और जे क्या होता है करंट डेंसिटी, यानी कि आवेश घनत्व और धारा घनत्व। ठीक, चलो हम आपसे चर्चा करते हैं इक्वेशन ऑफ continuity. स्क्रीनशॉट आप पहले ले लिया करो। आपको पता है हमने मान लिया जो पी आर है प्रोबेबिलिटी है किसकी, किसी भी पार्टिकल की, किसी भी पार्टिकल की किसी भी पॉइंट पे जो स्पेस है उसमें फाइंड करने की। मान लिया अरे यार कोई स्पेस है उसमें कोई पॉइंट पे पार्टिकल है, उसे फाइंड करने की जो प्रायिकता है वो पी आर है। The probability of finding the particle in the region of space of volume V bounded by the surface S is given by. तो प्रोबेबिलिटी कैसे दी जाती है आपको पता है, माइनस इन्फिनिटी से infinity P R D V, where D V क्या है, वॉल्यूम है, D x D Y D Z. किसी बुक में डी वी को डी क्यूब आर भी लिखा हुआ है, तो आप इस चीज को लेके इतने से भी कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलिए, और जो आपका पी है प्रोबेबिलिटी, इसका फॉर्मूला आप पहले भी पढ़ चुके हैं, क्या माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी साई का conjugate into psi into dV, ये पी का फॉर्मूला होता है। अब इसका मैंने दोनों तरफ से डिफरेंशियल कर दिया, on differentiate with respect to T, T के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो इस पे क्या हो गया, इधर तो curly P by curly T हो गया, इधर कर्ली बाई कर्ली टी बाहर आ जाएगा, अंदर ये क्वांटिटी बचेगी। अब जब इसे अंदर ले जाऊंगा तो फर्स्ट फंक्शन यो है, सेकंड यो है, उसके अकॉर्डिंग होगा सर, बिल्कुल होगा। देखो first function as it is, Differential of second plus second function as is it differential of first, ये एज इट इज, ये एज इट इज। इसे मैंने क्या एज्यूम कर लिया, इक्वेशन नंबर वन कर लिया। अब श्रोडिंगर की time independent sorry dependent equation हमें पता है, ये है I H cut curly psi by curly t equals to minus के एच कट का square upon two m del square plus v into psi. मैंने आपसे कई बार इसके बारे में, इस इक्वेशन के बारे में डिस्कशन किया हुआ है। तो श्रोडिंगर की टाइम डिपेंडेंट इक्वेशन है। देखो क्या करूंगा मैं, अब मैं इस क्वांटिटी की वैल्यू निकाल लूंगा और इसकी निकाल लूंगा और वन में पुट कर दूंगा। जब मैं आपकी क्या लेता हूं श्रोडिंगर की टाइम डिपेंडेंट इक्वेशन, तो curly psi by curly t, curly psi by curly t की वैल्यू आ गई, इसमें साई स्टार से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो क्या ये वैल्यू ना आ जाएगी मेरे पास। अब इसका कंजुगेट ले लूं तो ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। देखो कंजुगेट लूंगा, कंजुगेट क्या होता है बेटा, आई का माइनस आई हो जाता है, मतलब आई का सिंबल चेंज हो जाता है और जहां भी साई है वो साई स्टार में बदल जाता है और साई स्टार साई में बदल जाता है। जैसे देखो यहाँ आई प्लस का तो minus I H cut, psi की जगह साई स्टार आ गया। यहाँ तो इस क्वांटिटी में तो आई कहीं है ही नहीं, तो ये क्वांटिटी ऐसी की ऐसी रहेगी, इसमें भी आई कहीं नहीं है, ये भी ऐसी की ऐसी रहेगी और साई साई स्टार में बदल जाएगा। तो आप देखो यहाँ कहा, यहाँ आप देखने की कोशिश करो, ये वैल्यू और ये वैल्यू, ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम है। यानी कि अगर मैं इसमें साई स्टार की मल्टीप्लाई कर दूं और इस वाले क्वांटिटी में साई की मल्टीप्लाई कर दूं और दोनों को प्लस या माइनस करके ये वाला रिजल्ट ला दूं तो मैं डायरेक्टली पुट कर दूंगा। तो जो इक्वेशन सेकंड है इसमें साई स्टार की मल्टीप्लाई करूंगा और इक्वेशन थर्ड में साई की, सेकंड में तो साई स्टार की, ये मैंने लिखा हुआ है। देखो जो सेकंड है उसमें साई स्टार की मल्टीप्लाई करी और थर्ड में साई की। जब मल्टीप्लाई करूंगा तो दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगी, इसमें तो कोई रॉकेट साइंस वाली बात थी नहीं। ऐसे यहाँ साई की मल्टीप्लाई कर दी तो ये होगी साई, ये हो गया साई, ये हो गया साई। बेसिक सी चीज है, किसमें, इसमें, इसमें साई स्टार और इसमें साई की मल्टीप्लाई कर दी, करके रिजल्ट ये मिल गया। मिल गया क्या, अंदर साई पहुंचा दिया बस। चलो अब अगर मैं चार में से पांच समीकरण घटा दूं, चार में से पांच घटा दूं, तो आप देखो आई कचेट एच कट यो तो कॉमन है, क्या बचेगा, psi star curly psi by curly t, minus है यहाँ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, psi curly psi star by curly t, इधर तो बचा। देखो क्या मुझे यही वैल्यू नहीं निकालनी थी, psi star curly psi by curly t plus psi curly psi star curly curly t, ये नहीं रही। आप देखो क्या मुझे यही वैल्यू नहीं निकालनी थी, इसलिए मैंने करा है। ये अंदर की वैल्यू आनी की, अब बेसिक सी चीज थी, तो ये मैं अंदर की वैल्यू निकाल लेता हूं।
आ गई। अब इधर का हिस्सा सोल्व करता हूं, किधर का, इधर का। जब माइनस करूंगा बेटा, ये देखो ये वाली क्वांटिटी माइनस के H square two M psi star del square psi, और ये देखो ये और ये, ये तो सेम है, कट जाएगी। सर ये भी तो सेम है, नहीं बेटा ये सेम नहीं है। जब माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस है, का सर सेम ही तो है, नहीं बेटा ये है del square psi, del square psi, समझ रहे हो, साई स्टार। सर क्या हम psi del square psi star को क्या psi star del square psi लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते, लेकिन साई डेल साई स्टार को साई स्टार डेल साई लिख सकते हैं, यानी कि दोनों तो बराबर हैं, ये दोनों बराबर नहीं है। सर ये कैसा है बेटा, मैथमेटिकल Physics में इसके लिए हमने डिटेल में चर्चा की है। आप मैथमेटिक्स कल Physics जो फर्स्ट सेमेस्टर में है वहां आपको ये सब पता होगा कि डिफरेंशियल में कैसे ये सब होता है, ठीक। अगर नहीं पता तो कमेंट बॉक्स में बताना, मैं इसके बारे में भी डिस्कशन आपसे कर दूंगा। तो ये दोनों क्वांटिटी तो कट हो जाएंगी, ये वाली बचे कौन सी, ये और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो minus H square upon two M psi star del square psi और प्लस ये वाली क्वांटिटी, ये दोनों तो कट होगी होगी। अब यहाँ पे एक चीज और समझो, बेसिक्स ये चीज समझते चलो, ये समझने की ज्यादा है। I H cut ये वाले टर्म तो एज it is रखी बराबर, इन दोनों टर्म में देखो क्या माइनस के एच कट का square upon two M common नहीं आ रहा, ले लिया। यहाँ तो माइनस कॉमन आ गया तो ये psi star del square psi plus में होगी, ये प्लस से माइनस कॉमन आ गया तो प्लस माइनस बीच में क्या आ गया माइनस, क्या बचा psi del square psi star, ये मेरे पास क्वांटिटी बची। अब देखो ये I H cut यहाँ मल्टीप्लाई में था, इधर डिवाइड में पहुंचा दूं तो देखो ये I H cut यहाँ पहुंच जाऊंगा डिवाइड में, डिवाइड में पहुंचेगा तो क्या कहानी होगा, एक लाइन मैंने गायब कर दी, क्या जब डिवाइड में पहुंचेगा तो यो एच है, ये एक पावर ना कट जाएगी तो माइनस के H cut upon two M I बचेगा, ये और माइनस के H cut upon two M I बचा, बाकी दोनों टर्म एज it is बची। अब ये वैल्यू जो थी, ये वाली वैल्यू, इसकी तो वैल्यू चाहिए थी, ये इक्वेशन सेकंड का ये रही, कहाँ गई ये रही, यही तो थी इक्वेशन फर्स्ट, सॉरी इसमें मैंने पुट कर दिया। Now put this value in equation first, first होना चाहिए था, ठीक है चलो कोई नहीं, कर लेना सही।
तो curly P by curly T equals to, अब आप देखोगे ये वाला और ये जुड़ जाएगा, बाकी बीच की जू की तू। आप देखो ये तो ऐसा का ऐसा ही, ये भी यहाँ डी भी लिखना भूल गया, लिख लेना ये भी एज इट इज, और इस अंदर वाले की वैल्यू यो है, ये सारी की सारी वैल्यू रख दी, ठीक। लेकिन जब हम किसकी बात करते हैं, एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन की, सुनना, एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन की कंडीशन है जो आपके सिलेबस में नहीं है, उसमें जो साई है और साई स्टार है, जब उसे इन्फिनिटी पे निकालते हैं, चाहे माइनस इन्फिनिटी हो या प्लस इन्फिनिटी, तो वैनिश हो जाता है। सर वैनिश का मतलब क्या है, खत्म हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो आप जब इंटीग्रेशन करके सोल्व करोगे तो लिमिट माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक ही रखी जाएगी, तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो हमने ये लिखा क्या, for acceptable condition of wave function it is clear that the wave function psi and psi star vanish at infinity। तो ये सारी टर्म जीरो हो जाएगी, तो curly p by curly t is equal to zero, और इंटीग्रेशन करोगे तो जब इंटीग्रेशन करते हैं तो अपने पास एक कांस्टेंट ऐड करते हैं। मैंने ये बताया क्योंकि कई बार वो कह देता है सो that की जो श्रोडिंगर की रिप्रेजेंटेशन है उसमें जो प्रोबेबिलिटी है प्रायिकता वो नियत होती है। ये एक नया क्वेश्चन करा दिया, अभी इक्वेशन ऑफ continuity नहीं आई, पर यहाँ पे एक नया क्वेश्चन बन सकता है, वो हम प्रूफ आपके लिए करा चुके हैं। Thus we can say that, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी इज कंजर्व, जो प्रोबेबिलिटी है वो संरक्षित रहती है, क्योंकि ओवरऑल प्रोबेबिलिटी क्या आ गई, कांस्टेंट आ गई। फिर हम वापस से अपनी इक्वेशन पे ही आ रहे हैं, ठीक है। ये तो मैंने कि यहाँ तक अगर नया क्वेश्चन आपके इसमें आ जाए यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में तो मैंने यहाँ पर करा दिया, और नहीं तो आपको कोई समस्या वाली बात है नहीं। तो curly P by curly T equals to minus के H upon two M I तो मैंने बाहर ले लिया, माइनस के इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, इसमें देखो डेल डॉट करके लिख सकता हूँ, डेल इससे भी डेल इससे भी, दोनों से कॉमन आ गया। सर ऐसे कैसे कॉमन ले लिया, लो आपको समझाता हूँ। देखो क्या है term, psi star del square psi, psi star del square psi minus psi del square psi star, यही तो है। मैंने इसे क्या करा, इसमें से डेल डॉट कॉमन ले लिया। अब मैंने इसे ऐसे भी लिख सकता हूं। सर ऐसे कैसे लिख दोगे आप, अगर लिख दोगे ऐसे लिख लोगे तो बच्चा ये तो कट के जीरो हो जाएंगे। नहीं बेटा, यहाँ पर डॉट होता है, ठीक है। अब देखो जब मैं इसे अंदर पहुंचाऊंगा तो ये फर्स्ट फंक्शन है, ये पूरा का पूरा सेकंड मान लूं, ये फर्स्ट फंक्शन है, पूरा का पूरा सेकंड मान लूं, तो जब इसकी जाएगा डाइवर्जेंट ऑफ फर्स्ट, ठीक, फर्स्ट क्या उल्टा लिख दिया, सेकंड ऐसी की ऐसी, अबे यार, फर्स्ट फंक्शन ऐसी की ऐसी, divergent of second, second del dot del psi करूंगा, प्लस सेकंड फंक्शन ऐसा का ऐसा ही फर्स्ट का करूंगा, हो गया माइनस। अब इसमें पहुंचाऊंगा फर्स्ट फंक्शन ऐसा का ऐसा ही, सेकंड का करूंगा del dot del psi star, यही तो होगा, plus second function as it is, first का करूंगा, बताओ psi star del dot del del psi square psi plus, ये तो बेटा कैसे भी लिख लो, del psi dot del psi star, ठीक, minus psi del square psi star plus del psi star into del psi. और आपको पता है ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए होता है, तो चाहे तो इसे पहले लिख लो, इसे बाद में लिख लो, तो ये दोनों टर्म तो आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो psi star del square psi minus psi del square psi star. तो इस वैल्यू को सोल्व करने पे देखो क्या यही वैल्यू नहीं मिल गई वापस से, देखो टुणु, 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 ये दोनों वैल्यू सेम नहीं है क्या सर? बिल्कुल सेम है। तो मैं आपसे यही बता रहा था कि हम इस टर्म को इस फॉर्मेट में भी डेल डॉट करके भी लिख सकते हैं। ठीक बच्चा, कहाँ गई ये वाला पेज, हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि ये समझाने के लिए था। अब देखो अब क्या हुआ, on using Gauss divergence theorem. Sir Gauss divergence theorem क्या थी? चांद मेरे गॉस डाइवर्जेंस क्या थी? आयतन समाकलन को रेखीय समाकलन में बदलने के लिए थी। मतलब सर अगर बाहर डेल है तो उसे हटा देते हो और एरिया वेक्टर के सापेक्ष इंटीग्रेशन कर देते हो। ये Gauss divergence theorem mathematical physics में है, आपने नहीं पढ़ी, यूट्यूब पर जाओ ऊपर लिख दो Gauss divergence theorem by Physics Guru, हमारा नाम जरूर डालना, Gauss divergence theorem by Physics Guru, ये थ्योरम आ जाएगी। यानी कि अगर आपको वॉल्यूम इंटीग्रल को सरफेस इंटीग्रल में बदलने में इस्तेमाल होती है, इसमें डेल डॉट होता है वो हटा देते हैं। तो जब हम इसे सरफेस इंटीग्रल में बदलेंगे तो डेल डॉट हटा देंगे और डीवी की जगह क्या लिख देंगे, डीएस। हमने यही करा है। अब हमने अपने पास से ये वाली जो क्वांटिटी अंदर वाली सारी इसे जे के बराबर मान लिया, योरा let us define a vector J R T such that, तो जो जे है ये सब इसके बराबर है, ये साथ में ये भी तो है, ये क्वांटिटी माइनस के H upon two M I psi star del psi minus psi del psi star. तो इस सारी क्वांटिटी की जगह जे लिख देंगे, बस ये बचेगा और ये बचेगा। तो लिख दिया सारी क्वांटिटी की जगह जे लिख दिया, ये बचा ये बचा, और बाहर वाला ये माइनस का निशान एज इट इज बना। ठीक, From above equation it is clear that the rate of change of probability of finding the particle in the volume V is equal to the flux passing through the surface S. तो क्या कह रहा है, rate of change of probability is equal to the flux. क्यों बोल रहा हूं? अब अगर आपको बारहवीं का याद हो तो जो वैद्युत फ्लक्स होता था ई डॉट डी एस के बराबर ही तो होता था, क्या ये उससे मिलता जुलता ही नहीं आ रहा जे डॉट डी एस? तो ये हमने इसे एज ए फ्लक्स के सिमिलर मान लिया। अब इक्वेशन 9 को 7 में पुट कर दो, यूजिंग इक्वेशन 9 इन 7। सर 7 कहाँ है? चांद में रही हो रही, कहाँ गई 7 ही हो रही, मतलब इसकी जगह जे रख दो, ये कहना चाह रहा हूं मैं, समझ गए? तो जब वैल्यू रखोगे इक्वेशन 9 को 7 में रखोगे तो इस सारी वैल्यू की जगह जे आ जाएगा, जे डेल एस ई और डी वी एस आई ये हो रहा ना, इस सारी इसकी और इसकी जगह जे रख दिया, 7 तो ये है, इसकी जगह जे रख दिया, डेल एस ई। और बेटा वॉल्यूम इंटीग्रल चल रहा था, मैंने आपको बताई थी, हम वॉल्यूम इंटीग्रल लिखना भूल गए हैं, आप लिख लेना। यहाँ से शुरुआत से वॉल्यूम इंटीग्रल चल रहा है, ठीक है, शुरुआत से हम लिखना भूल गए, शुरुआत से लिखना भूल गए नलायको, आप सही कर लेना, ये रहा डीवी, लिखना भूल गए हम, समझ गए, आप लिख लेना याद से, ठीक है। कर दिया पुट तो मुझे ये मिल गया del S I D V S I, उसकी जगह जे आ गया। अब इस पी को अगर मुझे पूरी वैल्यू के लिए निकालना है तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी डीवी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रल करना पड़ेगा। सर कर दिया, इस कर्ली बाई कर्ली टी को अंदर पहुंचा दिया, माइनस इन्फिनिटी डीवी दोनों तरफ है, दोनों तरफ से उड़ा दूं तो क्या बचेगा, curly P by curly T minus del dot J बचेगा, इधर आके प्लस का ये जीरो आ गया। ये इक्वेशन ऑफ continuity है, जो पहले से इक्वेशन ऑफ continuity नोन है, क्या, del rho by del T plus del dot J बराबर जीरो के, जो कंपेयर है, जिसमें रो क्या होता था, चार्ज डेंसिटी, और टी जे क्या होता था, करंट डेंसिटी। यहाँ वैल्यू अलग अलग है लेकिन इक्वेशन उसके सिमिलर ही है, इसलिए इसे इक्वेशन ऑफ continuity बोला जाता था। Your this equation is analogous to equation of continuity in electrodynamics, that is your यो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोडायनामिक्स में जो इक्वेशन ऑफ continuity है उसके सिमिलर है, जिसमें रो क्या है, चार्ज डेंसिटी है, और जे क्या है, करंट डेंसिटी है। यहाँ पे हमारा ये यूनिट थर्ड कंप्लीट होती है। सर 10 जनवरी से पेपर है, कोर्स हो जाएगा क्या? मैं आज ही आपको, आज नहीं कल आपको 90% सिलेबस खत्म करा दूंगा। कैसे? क्योंकि ये सारी वीडियो हमने ऑलरेडी पढ़ाई हुई है, कल मैं आपको उनके लिंक अवेलेबल करा दूंगा। तो मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, प्रणाम, शुभ संध्या।